Hello everyone, good morning standard third. हमने लास्ट सेशंस में हमारा जो चैप्टर नंबर एट है बंदरबाट, जो ड्रामा हम डिस्कस कर रहे थे वो ड्रामा थोड़ा इनकम्प्लीट है। आज जो ड्रामा हम आगे पढ़ेंगे जो हमें हमसे छूट गया है। हमने देखो यहाँ से देखना था कि ड्रामा में क्या होता है, बंदर का प्रवेश होता है। देखते हैं क्या होता है। बंदर देखो अब बोलता है, क्या तुम दोनों झगड़ रही हो? तुम कहती हो रोटी मेरी है। सफ़ेद बिल्ली, तुम कहती हो रोटी मेरी है। काली बिल्ली, रोटी किसकी? मैं इसका फैसला करूँगा, चलो कचहरी, मेरे पीछे पीछे आओ। देखो बंदर है उस दोनों बिल्ली को क्या कहा कि आप दोनों आपस में झगड़ रही हो, उसका एक इलाज है मेरे पास, मेरे साथ कचहरी चलो, वहाँ न्याय करेंगे कि रोटी किसकी है। बंदर दोनों से छीनकर रोटी अपने हाथ में लेकर चलता है। दोनों बिल्लियाँ पीछे पीछे चलती है। क्या होता है कि बंदर है वो दोनों अ, अ, जो रोटी थी वो छीन लेता है और दोनों बिलो बिल्लियों को कचहरी ले जाता है और ये दो बिल्लियाँ भी बंदर के पीछे पीछे चलती हैं। तो देखो यहाँ हमारा ड्रामा का फर्स्ट सीन कंप्लीट होता है। अब देखो दूसरा दूसरा दृश्य, बंदर की कचहरी। अब हमने देखा था ना फर्स्ट सीन में कि बंदर है वो दोनों बिल्लियों को कचहरी ले गया। अब देखो क्या है, बंदर मेज पर बैठा है, रोटी का टुकड़ा सामने रखा है, दोनों बिल्लियाँ मेज के सामने इधर उधर खड़ी है। क्या हुआ कि बंदर मेज पर बैठ गया, रोटी को एक साइड रखा और दोनों बिल्लियों को राइट और लेफ्ट ऐसी ऑपोजिट साइड रखा। बंदर अब सफेद बिल्ली से कहता है, बोलो तुमको क्या कहना है? तो देखो ये सफेद बिल्ली कहती है, श्रीमान पहले मैंने ही रोटी देखी थी, इससे रोटी पर पूरा हक मेरा बनता है। तो बंदर पहले सफेद बिल्ली को पूछता है कि तेरा क्या मानना है? तो ये सफेद बिल्ली कहती है कि पहले रोटी मैंने देखी थी, इसलिए उस पर हक मेरा है। अब बंदर है वो काली बिल्ली से देखो क्या पूछता है, बोलो तुमको क्या कहना है? तो ये काली बिल्ली कहती है, श्रीमान पहले रोटी मैंने जपटी थी, रोटी लेने, इसमें रोटी पर मेरा पूरा हक बनता है। तो फिर ये काली बिल्ली क्या कहती है कि सही है, देखी इसने है, लेकिन ली तो मैंने है, जपटी तो मैंने है, इसलिए पहले मेरा हक है।
अब बंदर है वो फिर से सफ़ेद बिल्ली से कहता है, एक आँख से देखी थी या दो आँख से? देखो बंदर है वो बिल्ली को क्या पूछता है इस सफ़ेद बिल्ली को कि तुमने रोटी पहले देखी थी सफ़ेद बिल्ली तो फिर तुमने वो रोटी सिर्फ़ अपनी एक आँख से देखी थी कि दोनों आँख से देखी थी? तो सफ़ेद बिल्ली क्या कहती है, दो आँख से, यानी कि दोनों आँख से देखी थी। दो देखो ये बंदर है और ये दोनों बिल्लियाँ। अब देखो आगे क्या होता है, फिर वो काली बिल्ली से पूछता है, देखो कैसे कैसे क्वेश्चन है, एक टांग से झपटी थी या दोनों टांगों से? तो फिर बंदर है वो काली बिल्ली से क्या पूछता कि तुमने रोटी झपटी है पहले, वो तेरी बात सही है, लेकिन अपने एक पैर से या दूसरे पैर से? तो काली बिल्ली क्या कहती है, दोनों टांगों से, दोनों पैर से, यानी कि बंदर कहता है तुम दोनों का था गवाह भी, दोनों बिल्लियाँ, कोई नहीं कोई नहीं। तो ये बंदर है इस बिल्ली दोनों को क्या पूछता है कि कोई गवाह था, यानी कोई विटनेस था, कि कोई ऐसा आदमी था जिसने तुम्हें ये हरकत करते हुए, रोटी छीनते हुए या झपटते हुए देखते हुए किसी ने, किसी और ने देखा हो, कोई और आदमी ने देखा हो, क्या कोई ऐसा गवाह है? कोर्ट में अक्सर गवाह है, उसको विटनेस को खड़े रखते हैं। तो यहाँ वो कहता है, तो दोनों बिल्लियाँ क्या कहती है, नहीं कोई गवाह कोई नहीं था। तो फिर ये बंदर कहता है, बात बराबर, बात बराबर, मेरा फैसला है कि रोटी तोड़ तोड़ कर तुम्हें बराबर दी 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 जाए, मेरे पास धर्म कांटा है। देखो बंदर ने अपना न्याय क्या सुनाया कि चलो तुम्हारा कोई गवाह तो है नहीं, कोई विटनेस तो है नहीं जो पक्का प्रूफ दे। तो फिर ये बंदर ने क्या कहा कि बराबर मेरा फैसला है कि रोटी तुम दोनों को मिलेगी, लेकिन किस तरह मिलेगी, धर्म कांटा, यानी कि कैसे हम जब सब्जी लेने जाते हैं तो तोल माप कर देते हैं दोनों को बराबर, उसी तरह। तो देखो यहाँ बंदर मेज के नीचे से तराजू निकाल कर लाता है, जो दो हिस्सों में तोड़कर दोनों पलड़ों पर रखता है और उठाता है। एक पलड़ा नीचे रहता है और दूसरा ऊपर। देखो ये बंदर है वो तराजू धर्म कांटा लेकर बैठ गया रोटी को नाप तोलने के लिए कि किसको कितनी मिलेगी। आगे देखो बंदर, यह टुकड़ा कुछ भारी निकला, इसमें से थोड़ा खाकर हल्का कर लूं। देखो बंदर क्या कहता है कि एक साइड है ना वो रोटी का टुकड़ा भारी है, इसलिए थोड़ा मैं ही खा लेता हूँ ना, चलो इसलिए दोनों को बराबर मिल जाए।
फिर क्या, फिर तराजू उठाता है, अब पहला टुकड़ा ऊपर और दूसरा नीचे। फिर से उसने अपना ये धर्म कांटा निकाला और एक टुकड़ा ऊपर रखा, दूसरा नीचे। बंदर, अब यह टुकड़ा भारी निकला, अब इससे थोड़ा खाकर हल्का करो। देखो अब क्या किया बंदर ने फिर से कि ये दूसरी साइड का टुकड़ा है ना, थोड़ा सा भारी है, उसको भी हल्का करना पड़ेगा, इसलिए थोड़ा मैं फिर से खा लूँ तो क्या बैलेंस हो जाए ना। फिर तराजू उठाता है, अब पहला टुकड़ा, पहला पलड़ा नीचे हो गया और दूसरा ऊपर। तो पहला पहली बार जैसा हुआ था वैसा इस बार हुआ, एक साइड भारी और एक साइड हल्का। बंदर, अब यह टुकड़ा भारी निकला। टुकड़े भी कितने खोटे हैं, एक दूसरे को छोटा दिखाने के लिए में ही लगे हैं। मुँह थक गया बराबर करते करते और तराजू उठा उठा कर हाथ थक गए। फिर ये बंदर क्या कहता है, देखो इन दोनों बिल्लियों को कहता है कि मेरे हाथ रह गए अब इस टुकड़ों में भी कंपटीशन लगी है कि एक हल्का तो एक भारी। मेरा मुँह भी थक गया है इस रोटी को खाते खाते और मेरे हाथ थक गए इस तरह जो मैं रोटी को टुकड़े को नापते नापते। अब देख देखी बंदर की चालाकी कैसी है, वो उसने आधी रोटी तो ऐसे ही खा ली। देखो बिल्लियों का बंदर की चालाकी का पता चल गया। हाथ मलती हुई बड़ी उदासी से एक दूसरे को देखते हुए। सफेद बिल्ली, आप थक गए, अब न उठाइए तराजू। काली बिल्ली, बचा कुचा जो उसको दे दे, हम आपस में बांट खाएँगे। अब देखो ये दोनों बिल्लियाँ हैं, वो इस वो इस बंदर की चालाकी को समझ गई कि बंदर कौन सा खेल खेल रहा है। वैसे खुद ही रोटी खाता है, तो फिर ये सफ़ेद काली और आ, काली बिल्ली ने क्या डिसाइड किया कि कोई बात नहीं, आप थक गए, आपका मुँह भी थक गया है, हमें दे दीजिए, हम खा लेंगे। ऐसा आप देखो दोनों ने डिसाइड किया। बंदर, नहीं नहीं, तुम फिर झगड़ोगी, मैं झगड़ झगड़े की जड़ को ही काट देता हूँ, बचा कुचा भी खा लेता हूँ। तो फिर देखो ये बंदर ने क्या किया कि नहीं, ये बची कुची जो रोटी है ना, वो तुम दोनों को मुझे नहीं देनी है, लेकिन क्या करूँगा, यदि ये रोटी का टुकड़ा बचा कुचा है मैं तुम दोनों को दे दूँगा तो फिर तुम दोनों आपस में झगड़ने लगोगे, इसलिए अच्छा है कि मैं इस झगड़ने की मूड़ को ही मिटा दूँ, यानी कि जड़ को ही मिटा दूँ। यदि इसका मतलब कि बंदर क्या कहा कि मैं ही रोटी खा लूँ, यदि रोटी ही नहीं बची तो झगड़ने की मैटर ही नहीं है तुम दोनों को। इसलिए बंदर ने तो ये डिसाइड किया।
इतना कहकर बची खुची रोटी भी बंदर खा जाता है और तराजू लेकर भाग जाता है। देखो बंदर है वो बची कुची रोटी है वो खा जाता है, भाग जाता है। इन दोनों बिल्लियों के हाथ कुछ नहीं आता, सिर्फ झगड़ने में लगी थी। दोनों बिल्लियां आपस में झगड़ा कर बैठी, बुद्धि अपनी खोटी, अब पछ, पछताने से क्या फायदा, बंदर हड़पा रोटी। देखो दोनों बिल्लियों ने क्या फिर बोला कि झगड़ने में रही और बंदर की चालाकी यहाँ काम कर गई। रोटी ना ही सफ़ेद बिल्ली को मिली ना ही काली बिल्ली को, सिर्फ आपस में झगड़ी, लेकिन बंदर उसका पूरा फायदा उठाकर रोटी लेकर भाग गया। तो देखो इस ड्रामा के जो राइटर है वो कौन है? हरिवंश राय बच्चन। बहुत ही अच्छे पोएट इन अनदर वे। तो हमें ये नाटक से यहाँ कंप्लीट होता है। तो हमें ये सीखने को मिला कि बंदर देखो कितनी चालाकी करता है और ये दोनों बिल्लियाँ कैसे आपस में झगड़ती है। इसलिए हमें भी यह सीखना है कि झगड़ना झगड़ना नहीं है, लेकिन आ, उसका सोल्यूशन क्या है वो ढूंढना है। लेकिन ऐसे ही बंदर की तरह कई लोग ऐसे भी चालाक होते हैं जो उठाकर ले जाते हैं। तो यहाँ ये हमारा I hope ना ड्रामा समझ में आ गया, बहुत ही अच्छा था। यहाँ आज का सेशन हमारा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट सेशंस में हम इस चैप्टर की एक्सरसाइज है उसको डिस्कस करेंगे। So till then have a nice day to all.